नमस्कार आप सभी का GS Magnet के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो साथियों, बिहार_पुलिस परीक्षा 1 अक्टूबर, 7 अक्टूबर और 15 अक्टूबर को टारगेट करते हुए हम लोग ज्ञान बिंदु GS Academy माननीय रौशन आनंद सर का जो ऑफलाइन बिहार_पुलिस में नोट्स फिजिक्स का दिया गया है, इस ऑफलाइन क्लास के फिजिक्स के नोट्स से बिहार_पुलिस के लिए अति से अति महत्वपूर्ण हम लोग फिजिक्स से ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। और देखिए, अब आपके एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा समय नहीं बचा है, यानी कि बहुत कम समय बचा है और इतना कम समय में आपको रिवीजन करना है जो चीज़ आप पढ़ ली हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस सेट के प्रश्नों को सॉल्व करना है। तो हम लोग इस सेशन के माध्यम से फिजिक्स के अति महत्वपूर्ण टॉपिक लाइट यानी कि प्रकाश से हम लोग सिलेक्टेड 75 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। और देखिए, लाइट से हमेशा आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। अगर आप प्रीवियस ईयर प्रश्नों को सॉल्व किए होंगे तो आपको प्रश्न 1 से 2 मिल जाता है। तो इस क्लास में हम लोग इम्पोर्टेंट चैप्टर लाइट से 75 ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। और देखिए, लाइट से हमेशा आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। अगर आप लोग प्रीवियस ईयर प्रश्नों को सॉल्व किए होंगे तो आपको प्रश्न जरूर मिल जाएगा। 1 से 2 प्रश्न आपसे पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग अपने आज के सेशन को शुरू करते हैं और अपने प्रश्नों को रिवीजन करने पर ध्यान देते हैं, और जो भी प्रश्न याद नहीं हो रहा है तो उसे क्लास में ही याद करने का प्रयास करते हैं, ठीक है। प्रश्न पे आने से पहले अगर आप में से कोई इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले घंटी को दबा दीजिए, ताकि कोई भी वीडियो इस चैनल पे बिहार_पुलिस के लिए लाया जाए तो यूट्यूब के द्वारा आपके फ़ोन पर वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके, ठीक है। तो आइए हम लोग अपने प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। पहला प्रश्न सेशन का आपके सामने है, जब प्रकाश की किरण दो माध्यमों को अलग करने वाली सतह पर लंबवत पड़ती है तो वह है। देखिए, लंबवत पूछा गया है और ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ध्यान रखिएगा, इस प्रश्न को सॉल्व करने से पहले, ऑप्शन पे जाने से पहले कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट को समझना होगा जो आपके एग्जाम बिहार_पुलिस के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो देखिए, अगर बात कर लिया जाए यानी कि दो माध्यम, तो एक माध्यम ले लेते हैं वायु, ठीक है, और एक माध्यम ले लेते हैं जल। ध्यान रखिएगा, वायु माध्यम को क्या कहा जाता है? विरल माध्यम, और जल माध्यम को सघन माध्यम। और इसके बीच में जो यह लाइन आप देख रहे हैं इसे क्या बोलते हैं? तो ध्यान रखिएगा, सतह बोलते हैं। अब कह रहा है कि जब प्रकाश किरण किसी दो माध्यमों को अलग करने वाली, दो माध्यमों को अलग करने वाली यानी कि सतह पर लंबवत पड़ती है, तो ध्यान रखिएगा जब सतह पर लंबवत पड़ेगी ना तो इसका अपवर्तन नहीं होगा, और जब अपवर्तन नहीं होगा तो ऑप्शन नंबर सी को आप लोग देख लीजिए, बिना मुड़े सीधे निकल जाती है। प्रकाश बिना मुड़े क्या होती है? सीधे निकल जाती है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। यहीं से आपसे पूछा जाता है कि जब प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो ध्यान रखिएगा अभिलंब की तरफ मुड़ जाती है। और वही पूछ लेता है कि जब जल माध्यम या सघन माध्यम से प्रकाश विरल माध्यम में प्रवेश करता है तो क्या होता है, तो अभिलंब से देखिए दूर भागता है। अभिलंब से क्या होता है, दूर भागता है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ये पॉइंट आप लोग ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम के दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। तो देखिए अगर आप लोग ऑप्शन पे आइएगा तो अभी आप समझे हैं कि जब लंबवत पड़ेगा तो प्रकाश का अपवर्तन नहीं होगा, और अपवर्तन क्या होता है, प्रकाश के पथ में मुड़ने की घटना ही क्या कहलाता है, अपवर्तन कहलाता है। मान लीजिए प्रकाश गया, अब प्रकाश के पथ में थोड़ा सा चेंजिंग हो गया, मतलब मुड़ गया, ठीक है, तो यह मुड़ने की घटना ही क्या कहलाता है, अपवर्तन कहलाता है। तो आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी को ध्यान रखिएगा, बिना मुड़े सीधे निकल जाती है। आपके पहले नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए आपका दो नंबर, दो नंबर प्रश्न क्या है, समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। समतल दर्पण में कैसा प्रतिबिंब बनता है आप सभी से पूछा गया है। ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है। हमेशा क्या बनता है, काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है समतल दर्पण में। आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे तीन नंबर पूछा गया है, देखिए किस दर्पण के द्वारा किसी वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब मिल सकता है। किस दर्पण के द्वारा वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब बनता है, तो ध्यान रखिएगा अवतल दर्पण, और इस अवतल दर्पण में आभासी प्रतिबिंब भी बनता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। जब वस्तु को दर्पण के ध्रुव और फोकस के बीच में रखा जाता है तब बनता है, दर्पण के पीछे वस्तु का प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। तो देखिए वास्तविक पूछा है तो ध्यान रखिएगा अवतल दर्पण आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। बाकी समतल और उत्तल में आभासी प्रतिबिंब बनता है, यानी कि काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। वास्तविक पूछा है आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चार नंबर प्रश्न आपके सामने है, देखिए प्रश्न को पढ़िए कि किस दर्पण द्वारा किसी वस्तु का आभासी प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है। आभासी प्रतिबिंब का मतलब हुआ यानी कि वर्चुअल इमेज, यानी कि काल्पनिक प्रतिबिंब, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा समतल दर्पण से भी प्राप्त किया जा सकता है, अवतल से भी प्राप्त किया जा सकता है और उत्तल से भी प्राप्त किया जाता है। तो इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, तीनों प्रकार के दर्पण से प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका देखिए पांच नंबर है, किसी वस्तु का छोटा तथा आभासी प्रतिबिंब किस दर्पण में बनता है। आभासी का मतलब ध्यान रखिएगा काल्पनिक, तो छोटा और आभासी प्रतिबिंब ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा उत्तल दर्पण में बनता है। किसमें बनता है, उत्तल दर्पण। आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। छह नंबर प्रश्न है, कहां पर वस्तु का प्रतिबिंब अवतल दर्पण के फोकस पर बनता है, यानी कि वस्तु का स्थिति कहाँ रहता है ताकि उसका प्रतिबिंब अवतल दर्पण के फोकस पर बनता है। तो ध्यान रखिएगा, वस्तु अनंत पर रहे तो उस वस्तु का प्रतिबिंब अवतल दर्पण पर कहाँ बनता है? तो ध्यान रखिएगा, अवतल दर्पण में यानी कि फोकस पे बनता है। कहाँ बनता है? फोकस पे बनता है। इस बात को ध्यान रखिएगा। अनंत का मतलब क्या होता है? तो बहुत दूर होता है। वस्तु अनंत पर रहे तो ध्यान रखिएगा फोकस पर उसका प्रतिबिंब बनेगा। अगर वस्तु फोकस पर रहे तो अनंत पर अवतल दर्पण में वस्तु का प्रतिबिंब वस्तु से बड़ा बनेगा। इस बात को ध्यान रखिएगा। आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सात नंबर प्रश्न है, गोलीय दर्पण के द्वारा बने प्रतिबिंब का आवर्धन एम ऋणात्मक है, इसका अर्थ है कि प्रतिबिंब अगर आवर्धन उसका ऋणात्मक है तो बताइए, यानी कि प्रतिबिंब की प्रकृति आपसे पूछा गया है, छोटा बनेगा, बड़ा बनेगा, उल्टा बनेगा या कैसा बनेगा, आपसे यही पूछा गया है। तो ध्यान रखिएगा, यानी कि उल्टा होगा। क्या होगा? उल्टा होगा। इस बात को ध्यान रखिएगा, प्रतिबिंब क्या होगा? उल्टा होगा, ऋणात्मक रहेगा तो ठीक है। और आवर्धन ऋणात्मक किसका होता है, थोड़ा सा कमेंट करके आप लोग बता दीजिए। अगर आप सभी पढ़े होंगे, रिवीजन किए होंगे तो आप आसानी से बात बता सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आठ नंबर है। देखिए आठ नंबर प्रश्न थोड़ा सा समझने वाला प्रश्न है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। प्रश्न है, एक प्रकाश किरण समतल दर्पण पर लंबवत आपतित होती है, परावर्तन कोण का मान होगा कितना होगा? परावर्तन कोण का मान आपसे पूछा गया है। ध्यान रखिएगा, यह एक प्रकार का क्या है, समतल दर्पण है और इसके पीछे का भाग क्या है, छायांकित है। इस बात को ध्यान रखिएगा। इस पे कोई किरण आकर के किसी बिंदु पर टकराई, मान लीजिए पी बिंदु पर टकराई और यहाँ से यह क्या हुई, जिस दिशा से आई थी उसी दिशा में वापस लौट गई। तो आने वाले प्रकाश को आपतित किरण और बिंदु से टकरा करके उसी माध्यम में लौटने वाले प्रकाश को परावर्तित किरण कहा जाता है। और बीच में क्या होता है, तो अभिलंब होता है। अब देखिए आपतित किरण और अभिलंब के बीच बना कोण क्या कहलाता है, तो ध्यान रखिएगा आपतन कोण और अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच में बना कोण क्या कहलाता है, यानी कि परावर्तन कोण कहलाता है, ठीक है। यहाँ पर ना आपसे आपतन कोण पूछा है ना परावर्तन कोण पूछा है। ध्यान रखिएगा, अगर कोई, देखिए यहाँ पर ध्यान से समझिएगा आप लोग, चलिए ध्यान से समझिएगा, एक प्रकाश किरण समतल दर्पण पर लंबवत आपतित होती है तो परावर्तन कोण का मान होगा। देखिए लंबवत जब आपसे पूछा गया ना, तो देखिए इस क्या है, एक प्रकार का समतल दर्पण है, इस पे लंबवत मान लेते हैं कोई प्रकाश आकर के यानी कि पड़ रहा है, तो इस कंडीशन में यहाँ जो कोण बनेगा जीरो डिग्री का कोण बनेगा। ऑप्शन नंबर ये होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। ध्यान रखिएगा, जब प्रकाश लंबवत पड़े तो परावर्तन कोण क्या होगा, जीरो होगा। इस बात को ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा आठ नंबर प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। प्रश्न है आपका नौ नंबर, देखिए प्रश्न को पढ़िए। समतल दर्पण के फोकस दूरी का मान होता है, आसान प्रश्न है, ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा, अनंत होता है। ठीक है, दस नंबर प्रश्न है, किसी शब्दकोश के छोटे छोटे अक्षरों को पढ़ने के लिए, ध्यान रखिएगा यहाँ पर प्रश्न थोड़ा सा छोटा करते हैं, छोटे छोटे अक्षरों को पढ़ने के लिए कौन उपयुक्त होता है? कौन उपयुक्त होता है आप सभी से पूछा गया है। ध्यान रखिएगा, पाँच सेंटीमीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस, पाँच सेंटीमीटर का फोकस दूरी का उत्तल लेंस प्रयोग होता है, ऑप्शन नंबर डी दस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, देखिए ग्यारह नंबर, किस लेंस में केवल काल्पनिक प्रतिबिंब बनते हैं? किस लेंस में केवल काल्पनिक प्रतिबिंब बनते हैं? तो ध्यान रखिएगा ग्यारह नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब आपका क्या होगा? तो यहाँ पर लेंस पूछा गया है, दर्पण नहीं, ध्यान रखिएगा। तो अवतल लेंस आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया। ठीक है, बारह नंबर प्रश्न आपके सामने है, देखिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग लेंस बनाने में नहीं किया जाता है? लेंस बनाने में किसका उपयोग नहीं किया जाता है? ऑप्शन नंबर सी को ध्यान रखिएगा, मिट्टी का उपयोग नहीं किया जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, देखिए तेरह नंबर, निम्न में किसके द्वारा वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है? किसके द्वारा वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है आप सभी से पूछा गया है। ध्यान रखिएगा तेरह के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा, उत्तल लेंस का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। चौदह नंबर प्रश्न का आंसर आप सभी लोग बताइए। देखिए प्रश्न आपके सामने है, प्रश्न क्या है, किसी माध्यम के अपवर्तनांक का मान होता है, अपवर्तनांक का मान आपसे पूछा गया है। ध्यान रखिएगा माध्यम के अपवर्तनांक का मान साइन आई बटा साइन आर होता है और इसे स्नेल का नियम भी कहा जाता है, इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो चौदह के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। पंद्रह नंबर प्रश्न है, सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका उपयोग होता है? सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका उपयोग होता है? चार ऑप्शन आपके पास दिया गया है, आप सभी को आंसर बताना है। ध्यान रखिएगा उत्तल लेंस का प्रयोग होता है, ऑप्शन नंबर ए पंद्रह नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है आपका सोलह नंबर, सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करने पर आपतन कोण तथा अपवर्तन कोण में क्या संबंध हो रहता है? क्या रहता है? देखिए पहले नंबर प्रश्न में मैं आप सभी को बहुत अच्छे ढंग से समझाया हूं। देखिए यहाँ पर मान लीजिए ऊपर वाला माध्यम क्या है, विरल है, और नीचे वाला माध्यम क्या है, तो ध्यान रखिएगा सघन माध्यम है। क्या है? सघन माध्यम है। यह हो गया आपका अभिलंब। मान लीजिए प्रकाश किस माध्यम से किस में प्रवेश कर रहा है, तो ध्यान रखिएगा सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करे, तो सघन से देखिए विरल में जाएगा तो अभिलंब से क्या होगा, दूर न भागेगा जी, अभिलंब से क्या होगा, दूर भागेगा। ठीक है, दूर भागेगा। तो देखिए आपसे पूछा क्या है, आपतन कोण और अपवर्तन कोण। तो देखिए प्रकाश के पथ में मुड़ने की घटना क्या कहलाता है, अपवर्तन कहलाता है। ठीक है, क्या कहलाता है, अपवर्तन कहलाता है। तो आप लोग सोलह नंबर प्रश्न के लिए ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। आपतन कोण बड़ा होता है, आपतन कोण क्या होता है, बड़ा होता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। सोलह के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
सत्रह नंबर प्रश्न है, मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस पाया जाता है? बिहार_पुलिस और बिहार दरोगा में पूछा गया प्रश्न है यह, ध्यान रखिएगा उत्तल लेंस पाया जाता है। सत्रह के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपका अठारह नंबर है, आंख अपने लेंस की फोकस दूरी को बदलकर दूर या निकट की वस्तु को साफ-साफ देख सकता है, आंख के इस गुण को क्या कहते हैं? देखिए हाल ही में बिहार_पुलिस मद्य निषेध दरोगा का एग्जाम में यह प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। ऑप्शन भी सेम से, लैंग्वेज भी प्रश्न का सेम था, ठीक है। अठारह नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब समंजन क्षमता होता है, ऑप्शन नंबर बी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। उन्नीस नंबर प्रश्न है, आंख के लेंस की फोकस दूरी किसके द्वारा परिवर्तित होती है? किसके द्वारा परिवर्तित होती है, सॉरी परिवर्तित होती है, आप सभी को बताना है। तो ध्यान रखिएगा उन्नीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन सी सिलियरी पेशी का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, ठीक है। चलिए बीस नंबर अब प्रश्न का आंसर आप सभी लोग बताइए, क्या है प्रश्न? नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाने पर कौन सा रोग होता है? ले, नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाने पर ध्यान रखिएगा क्या होगा प्रश्न का सही जवाब? तो जारा दूरदर्शिता होता है, यानी कि जारा दृष्टि दोष होता है। बीस के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है आपका इक्कीस नंबर देख लीजिए, किस दृष्टि दोष में किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के आगे बनता है, सॉरी पीछे बनता है, पीछे बनता है, ध्यान रखिएगा इक्कीस के लिए सही जवाब आपका दूरदृष्टि दोष हो जाएगा। और इस दृष्टि दोष के निवारण के लिए ध्यान रखिएगा उत्तल लेंस से बने चश्मे का प्रयोग व्यक्ति को करने को सलाह दिया जाता है, ठीक है। यानी कि जिस व्यक्ति में यह दोष उत्पन्न हो गया है उसे उत्तल लेंस के बने चश्मे दिया जाता है कि आप इस चश्मे को लगाइए, आपका दोष ठीक हो जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इक्कीस के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी को। अगला प्रश्न है बाईस नंबर, स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग होता है? किसका उपयोग होता है? ध्यान रखिएगा प्रिज्म का होता है, ऑप्शन नंबर ए होगा बाईस नंबर प्रश्न का सही जवाब। तेईस नंबर प्रश्न आपके सामने है, एक प्रिज्म कितने सतह से घिरा रहता है? एक प्रिज्म कितने सतह से घिरा रहता है? ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी को पांच सतह से घिरा रहता है, ठीक है। चलिए चौबीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग लेंस बनाने के लिए नहीं किया जाता है? लेंस बनाने के लिए किसका उपयोग नहीं किया जाता है? ध्यान रखिएगा हवा का उपयोग नहीं किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए होगा चौबीस नंबर प्रश्न का सही जवाब। पच्चीस नंबर प्रश्न है, लेंस कि लेंस के कितने मुख्य फोकस होते हैं? तो ध्यान रखिएगा लेंस के कितने होते हैं, तो एगो इधर होता है, एगो एफ वन इधर होता है, एफ टू इधर होता है, तो दो गो मुख्य फोकस होता है। ऑप्शन नंबर बी आप लोग ध्यान रखिएगा पच्चीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए छब्बीस नंबर प्रश्न है, आंख का रेटिना कैमरे के किस भाग जैसा काम करता है? कैमरे के किस भाग के जैसा काम करता है? प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आप सभी को इस प्रश्न का सही जवाब बताना है। तो ध्यान रखिएगा फिल्म के तरह उपयोग करता है। फिल्म आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा 26 नंबर प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। चलिए 27 नंबर प्रश्न क्या है, कैमरे का जो काम डायाफ्राम करता है आंख में वही काम कौन करता है, यही तो आपसे पूछा गया है। काफी इजी प्रश्न है, बता सकते हैं, पुतली करता है, ऑप्शन नंबर सी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका 28 नंबर, देखिए प्रश्न को पढ़ लीजिए। प्रश्न है, नेत्र लेंस की फोकस दूरी अधिक हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष होता है। देखिए अधिक जवाब से पूछा गया है, ध्यान रखिएगा आपके प्रश्न का सही जवाब दूरदृष्टि दोष हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। 29 नंबर प्रश्न है आपका, देखिए यहाँ पर किसी लेंस की फोकस दूरी निर्भर करता है, लेंस का फोकस दूरी किस पे निर्भर करता है, तो लेंस की वक्रता त्रिज्या पर भी निर्भर करता है, चूंकि एफ बराबर क्या होता है, आर बटा टू होता है, तो निर्भर करता है, बिल्कुल सही है, ठीक है। लेंस की पदार्थ का अपवर्तनांक पर भी निर्भर करता है, ठीक है, प्रकाश के रंग पर भी निर्भर करता है, ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा, इन सभी पर निर्भर करता है क्या, यानी कि किसी लेंस की फोकस दूरी, ठीक है। तो आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। 30 नंबर प्रश्न आपके सामने है, देखिए हमें घास का रंग हरा दिखाई देता है क्योंकि, घास का रंग हरा किस कारण से दिखाई देता है, देखिए यह हरे रंग के प्रकाश को वापस हमारी आंखों पर परावर्तित करता है, इसी वजह से घास का रंग हरा दिखाई देता है। ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, 30 के लिए सही जवाब आपका होगा, ठीक है। प्रश्न है आपका 31 नंबर, दो प्राथमिक रंग लाल और नीले के मिश्रण से कौन सा सेकेंडरी रंग प्राप्त होता है, कौन सा सेकेंडरी रंग प्राप्त होता है, मेजेंटा। आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा 31 के सही जवाब, यानी कि 31 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। 32 नंबर प्रश्न है, कौन सा यंत्र समुद्र के स्तर से ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए पनडुब्बी में प्रयोग किया जाता है, पनडुब्बी में किसका प्रयोग किया जाता है, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी को पेरिस्कोप का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इस प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। 33 नंबर प्रश्न है, किस साल में ओले रोमर ने इतिहास में पहली बार प्रकाश की गति को मापा था, किस सन में मापा था, तो ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा 1676 ईस्वी में मापा था। आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा। 34 नंबर प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है, कौन सा एक सही है आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही जवाब होगा। अवतल दर्पण परावर्तक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, बिल्कुल सही है आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, और ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, इस अवतल दर्पण को अभिसारी दर्पण भी कहा जाता है, ठीक है। तो आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा, अपसारी उत्तल को कहा जाता है, ठीक है। अभिसारी पूछे तो अवतल आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है आपका, देखिए पैंतीस नंबर, आवर्धक लेंस वास्तव में क्या होता है? आवर्धक लेंस वास्तव में क्या होता है, ध्यान रखिएगा, यानी कि उत्तल लेंस होता है। ऑप्शन नंबर सी होगा पैंतीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। छत्तीस नंबर प्रश्न है, पानी से भरे कप की तली में एक पत्थर रखा है, पत्थर की आभासी गहराई पर क्या प्रभाव पड़ेगा, आप सभी को बताना है। तो देखिए छत्तीस के लिए सही जवाब, अब पिछले टेस्ट में भी हम इस प्रश्न को सॉल्व कराए थे, इसकी वास्तविक गहराई से कम होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर सैंतीस नंबर, एक अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष में काला कैसा दिखाई देगा, सॉरी आकाश कैसा दिखाई देगा, आकाश कैसा दिखाई देगा? तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी काला दिखाई देगा। सैंतीस के लिए सही जवाब आपका क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका, देख लीजिए अड़तीस नंबर, कथन ए, खतरे का सिग्नल लाल रंग का बनाया जाता है, बिल्कुल सही है। दूसरा है कारण देखिए, लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम तथा तरंगदैर्ध्य क्या होता है, सबसे अधिक होता है। कूट के माध्यम से आपको आंसर बताना है, ध्यान रखिएगा। अड़तीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब क्या होगा, आर तथा ए दोनों सही है तथा आर ए की व्याख्या है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आपके प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है देखिए उनतालीस नंबर, बरसात के दिन जल पर छोटी तैलीय परतों में चमकीले रंग दिखाई देते हैं, किस कारण से दिखाई देता है? तो ध्यान रखिएगा उनतालीस के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी को ध्यान रखिएगा, परिक्षेपण आप लोग ध्यान रखिएगा, परिक्षेपण को ही क्या कहा जाता है, तो ध्यान रखिएगा व्यतिकरण कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आप लोग ध्यान रखिएगा, आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए चालीस नंबर प्रश्न आपके सामने है, तरण ताल वास्तविक गहराई से कम गहरा दिखाई देता है, इसका कारण आपसे पूछ लिया गया है। ध्यान रखिएगा प्रश्न इंपॉर्टेंट है और आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा ए हो जाएगा अपवर्तन, आप लोग ध्यान रखिएगा यानी कि अपवर्तन, ठीक है। देखिए पानी में कोई घटना हो ना, ध्यान रखिएगा अपवर्तन आंख बंद करके लगा दीजिएगा, ठीक है। चलिए इकतालीस नंबर प्रश्न है, एक तालाब के किनारे एक मछुआरा मछली को भाले से मारने की कोशिश करता है, तदनुसार उसे निशाना कैसे लगाना चाहिए, कैसे लगाना चाहिए, इसके लिए ऑप्शन आपके सामने है, आप सभी को बताना है। तो ध्यान रखिएगा इकतालीस के लिए सही जवाब ऑप्शन सी को ध्यान रखिएगा, जहां मछली दिखाई दे उसके नीचे लगाना चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी होगा आपके प्रश्न का सही जवाब। बयालीस नंबर प्रश्न है, फोटोन किसकी मूलभूत यूनिट यानी कि मात्रा है, तो ध्यान रखिएगा प्रकाश का है, ऑप्शन नंबर ए होगा बयालीस नंबर प्रश्न का सॉरी प्रश्न के लिए सही जवाब। तैंतालीस नंबर प्रश्न है, विकिरण की कण प्रकृति की पुष्टि किससे की जाती है, विकिरण की कण प्रकृति की पुष्टि किससे की जाती है? तो ध्यान रखिएगा 43 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी को प्रकाश वैद्युत प्रभाव, प्रकाश वैद्युत प्रभाव ऑप्शन नंबर बी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न क्या है देखिए यहाँ पर 44 नंबर, 44 नंबर प्रश्न क्या है? तो प्रेसबायोपिया, प्रेसबायोपिया का मतलब क्या होता है? तो ध्यान रखिएगा यानी कि जरा दृष्टि दोष। ठीक है, जरा दृष्टि दोष आप लोग ध्यान रखिएगा, प्रेसबायोपिया का मतलब जरा दृष्टि दोष। ठीक है, एक अपवर्तक दोष है, क्या है? एक अपवर्तक दोष है जो इसमें किस कारण से होता है, किस कारण से होता है? प्रश्न के ऑप्शन को आप लोग अच्छे से पढ़िए, उसके बाद आप सभी लोग आंसर बताइएगा। तो ध्यान रखिएगा 44 के लिए सही जवाब क्या होगा, तो आप लोग ऑप्शन पे ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिए वीडियो को स्टॉप करके, उसके बाद आप सभी लोग आंसर बताइएगा। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन सी होगा, दोनों सिलियरी मांसपेशियों के धीरे धीरे कमजोर होने और लाइसेंस के कम होते हुए लचीलेपन के कारण, ठीक है, क्या होता है? तो प्रेसबायोपिया दृष्टि का एक परावर्तक दोष बन जाता है। ठीक है, तो आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए 45 नंबर प्रश्न है, सोडियम वाष्प लैंप प्रायः सड़क प्रकाश के लिए यहाँ पर होगा, लिए प्रयुक्त होते हैं क्योंकि, बताइए चार ऑप्शन आपके पास है, किस कारण से इसका प्रयोग होता है इसमें। तो ध्यान रखिएगा 45 के लिए सही जवाब क्या होगा आपका, तो इनका प्रकाश एकवर्णी और पानी की बूंदों से गुजरने पर विभक्त नहीं होता है। 45 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा। 46 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित स्थितियों में सॉरी तिथियों में से किसमें दोपहर को आभासी छाया सबसे छोटी होती है? तिथि पूछ लिया गया, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी को 21 जून आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी में दिया गया। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न 47 नंबर है, बार बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है। आइंस्टीन के ई बराबर एम सी स्क्वायर समीकरण सी घोतक किसका है? प्रश्न पूछा भी गया है आपके बिहार_पुलिस के एग्जाम में और दरोगा के भी एग्जाम में, तो ध्यान रखिएगा प्रश्न आपके लिए काफी ज्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए तो प्रश्न का सही जवाब का अगर बात कर लिया जाए सी घोतक किसका है, तो ध्यान रखिएगा 47 के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी प्रकाश के वेग का है, प्रकाश का वेग का है। ई किसका सूचक है, तो ध्यान रखिएगा उत्पन्न ऊर्जा, उत्पन्न ऊर्जा आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, और एम सभी लोग जानते हैं, जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए एम का मतलब क्या होता है। ठीक है, चलिए 48 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित प्राकृतिक तथ्यों पर विचार कीजिए, विचार करना है और देखिए मारीचिका का कारण बताना है कि कौन सा कारण हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा मारीचिका, मारीचिका आपसे पूछा गया है, यानी कि स्थलीय तापन आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि निम्नलिखित, सॉरी स्थलीय तापन नहीं, स्थलीय तापन और प्रकाश का क्या हो जाएगा परावर्तन, आप लोग ध्यान रखिएगा। यानी कि चालीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब आपका निकल करके सामने क्या आएगा, तो एक और दो आएगा। यानी कि इनमें से किस तथ्य के कारण मारीचिका बनती है, तो स्थलीय तापन और प्रकाश का परावर्तन दोनों हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, उनचास नंबर प्रश्न है आपके सामने, किसी तारे के रंग से पता चलता है उसके, किसका पता चलता है, तो देखिए ताप का पता चलता है। काफी बार प्रश्न पूछा जाता है आपके एग्जाम में, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। उनचास के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है पचास नंबर, देखिए यहाँ पर प्रकाश की गति किसके बीच जाते हुए न्यूनतम होती है, किसके बीच जाते हुए न्यूनतम होती है, तो देखिए न्यूनतम अगर आपसे पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा न्यूनतम किस में हो जाएगा, तो पचास के लिए सही जवाब ऑप्शन ए कांच में हो जाएगा। ठीक है, कांच में हो जाएगा, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। यानी कि अपवर्तनांक जिसका अधिक होगा उसमें प्रकाश क्या होगा, न्यूनतम होगा, यानी कि प्रकाश की गति क्या होगा, न्यूनतम होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर ए होगा आपके प्रश्न का सही जवाब। सर्वाधिक निर्वात में हो जाएगा, निर्वात में भी यानी कि वायु के बराबर ही होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। और चाल कितना होता है प्रकाश का, तो तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड, आप लोग ध्यान रखिएगा, पूछ लिया जाता है आपसे प्रश्न। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका इक्यावन नंबर, देख लीजिए, परावर्तित प्रकाश में ऊर्जा। और देखिए इस प्रश्न के लिए सही जवाब आपको कमेंट में बताना है और इस प्रश्न को हम टेस्ट सीरीज में सॉल्व कराए हैं, देखते हैं किसको याद है किसको याद नहीं है, वहां पे आपको आंसर मिल जाएगा, कमेंट में मैं आप सभी को आंसर दे दूंगा। ठीक है, लेकिन आप सभी को इस प्रश्न का आंसर कमेंट में बताना है, इस बात को ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर बावन नंबर, यदि साबुन के दो भिन्न भिन्न व्यास के बुलबुलों को एक नली द्वारा एक दूसरे के संपर्क में लाया जाए तो क्या घटित होगा। ऑप्शन पे चलते हैं हम लोग। देखिए प्रश्न का ऑप्शन आपके सामने है और आप सभी को बताना है कि इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो ध्यान रखिएगा छोटा बुलबुला और छोटा और बड़ा बुलबुला और बड़ा हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन बी ध्यान रखिएगा, बावन नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, तिरपन नंबर प्रश्न है आपके सामने, देखिए यहाँ पर हमें वास्तविक सूर्योदय से कुछ मिनट पूर्व ही सूर्य दिखाई देने का कारण आपसे पूछा गया है। देखिए जब कारण पूछ लिया गया है तो ध्यान रखिएगा प्रकाश का अपवर्तन, ऑप्शन नंबर डी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। ठीक है, चलिए चौवन नंबर प्रश्न आपके सामने है, देखिए प्रश्न क्या है, प्रकाश में सात रंग होते हैं, रंगों को अलग करने का क्या तरीका है, तरीका आपसे पूछा गया है। प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि एक प्रिज्म से रंगों को अलग अलग किया जा सकता है, यानी कि प्रिज्म से ही रंगों को अलग अलग किया जा सकता है। आप सभी जानते होंगे पर्दे पर उतार करके सात गो रंग उतर जाता है, पर्दे लगा करके प्रिज्म से क्या होता है, सात रंग को अलग किया जा सकता है, ठीक है। यानी कि प्रकाश से सात रंगों को अलग करने में किसका प्रयोग होता है? प्रिज्म का होता है। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग ध्यान रखिएगा, आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। पचपन नंबर प्रश्न है, श्वेत प्रकाश को नली में कैसे पैदा करते हैं, कैसे पैदा किया जाता है आपसे पूछा गया है। तंतु को गर्म करके पैदा किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी होगा पचपन नंबर प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। अगला प्रश्न है छप्पन नंबर, जब सूर्य क्षितिज के जगह क्षैतिज आप लोग ध्यान रखिएगा के निकट होता है, अर्थात सुबह और शाम को, तब वह लालिमायुक्त दिखाई देता है। लालिमा युक्त दिखाई देने का कारण आपसे पूछ लिया गया है। देखिए प्रश्न का आंसर आप सभी को बताना है, चार ऑप्शन आपके पास दिया गया है, कौन सा ऑप्शन इस प्रश्न को संतुष्ट करता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा छप्पन के लिए सही जवाब लाल प्रकाश का वायुमंडल के द्वारा न्यूनतम प्रकीर्णन होता है। क्या होता है? न्यूनतम प्रकीर्णन, आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर यानी कि ये हो जाएगा इस प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। चलिए संतावन नंबर प्रश्न है, संचार में प्रयुक्त फाइबर ऑप्टिकल केवल किस सिद्धांत पर कार्य करता है? बिहार मद्य निषेध में इस प्रश्न को पूछा गया था और ध्यान रखिएगा संतावन के लिए सही जवाब प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ऑप्शन नंबर डी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। अंठावन नंबर प्रश्न है, सूर्य छिपने से पहले दीर्घवृत्तीय प्रतीत होता है क्योंकि, कारण क्या है कि सूर्य दीर्घवृत्तीय प्रतीत होता है? तो ध्यान रखिएगा अंठावन के लिए सही जवाब ऑप्शन सी, प्रकाश के अपवर्तन का प्रभाव पड़ता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अंठावन नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। उनसठ नंबर प्रश्न है, तंतु प्रकाशिक संचार में संकेत किस रूप में प्रवाहित होता है? किस रूप में होता है आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा प्रकाश तरंग के रूप में होता है, ऑप्शन नंबर ए होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। साठ नंबर प्रश्न आपके सामने है, तारे टिमटिमाते हैं, तारे टिमटिमाने का कारण पूछा गया है, ध्यान रखिएगा यानी कि साठ नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब अपवर्तन के कारण, ऑप्शन नंबर ए होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। इकसठ नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित प्रकाश के कांचों में से कौन सा एक पराबैंगनी किरणों का विच्छेदन कर सकता है? कौन कर सकता है आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी क्रुक्स कांच का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। यह प्रश्न भी bihar_police मद्य निषेध के एग्जाम में पूछा गया है, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए बासठ नंबर, प्रकाश के निम्नलिखित प्रकारों में से किनका पौधे के द्वारा तीव्र अवशोषण होता है? ऑप्शन आप लोग देख लीजिए, ऑप्शन आपके पास है, बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो ध्यान रखिएगा बासठ के लिए सही जवाब ऑप्शन बी नीला तथा लाल, आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी होगा आपके प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। यहीं पे ध्यान रखिएगा लाल रंग में सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषण होता है, ठीक है। तिरसठ नंबर प्रश्न दृष्टि भ्रमण से पूछा गया है, ध्यान रखिएगा दृष्टि भ्रमण के लिए गोधली में सूर्य का अमाप सही है, ठीक है।
उषा काल में सूर्य का रंग, यह भी दृष्टि भ्रमण के लिए सत्य कथन है, ठीक है। तीसरा है, देखिए यहाँ पर उषा काल में चंद्रमा का दिखना, यह भी सही है। बाकी आकाश में तारे का टिमटिमाना और आकाश में ध्रुव तारे का दिखना दृष्टि भ्रमण नहीं है। एक, दो और तीन दृष्टि भ्रमण को प्रदर्शित करता है। ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए चौसठ नंबर प्रश्न देखिए, कारण और कथन से प्रश्न दिया गया है आप सभी को और आप सभी को इस प्रश्न का सही जवाब बताना है। ध्यान रखिएगा चौसठ नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब क्या होगा, तो यहाँ पर देख लीजिए, कथन ए में दिया गया है प्रकाश के दृश्य वर्ण क्रम में लाल प्रकाश हरे प्रकाश की अपेक्षा अधिक उत्सर्जित होता है, कथन है। कारण आर दिया गया है लाल प्रकाश का तरंगदैर्ध्य हरे प्रकाश से अधिक होता है। आप सभी जानते हैं कि लाल प्रकाश का तरंगदैर्घ्य हरे प्रकाश से अधिक होता है। ऑप्शन आपके सामने है, देख लीजिए इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ए गलत है परंतु आर क्या है, सही है। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है पैंसठ नंबर, निम्नलिखित में से किसमें उच्चतम ऊर्जा होती है? उच्चतम ऊर्जा किस प्रकार के प्रकाश, प्रकाश में होता है आपसे पूछा गया है। ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए नीला प्रकाश में होता है, ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी कि पैंसठ नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब, ठीक है। छियासठ नंबर प्रश्न है, जब प्रकाश की तरंगे वायु में, वायु से कांच में, वायु से कांच में होकर गुजरती है तब कौन से परिदृश्य प्रभावित होंगे? देखिए वायु से कांच में पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा छियासठ के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर डी को केवल तरंगदैर्ध्य तथा वेग, ठीक है, प्रभावित होता है, ऑप्शन नंबर डी होगा छियासठ नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। अगला प्रश्न है सड़सठ नंबर, जब एक व्यक्ति तीव्र प्रकाश स्रोत से अंधेरे कमरे में प्रवेश करता है तो उसे कुछ समय के लिए स्पष्ट दिखाई नहीं देता है, बाद में धीरे-धीरे उसे चीज़ें दिखाई देने लगती है। इसका कारण आपसे पूछा गया है। कारण जब आपसे पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए को पुतली के आकार में परिवर्तन से यह होता है, ऑप्शन नंबर ए को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अड़सठ नंबर प्रश्न आपके सामने है, उस दोष को क्या कहते हैं जिसमें प्रकाश पदार्थ के एक तल में बिंदु केंद्र में दिखाई देते हैं जबकि दूसरे तल में बिंदु केंद्र के बाहर दिखाई देते हैं? बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। ध्यान रखिएगा ऑप्शन सी अबिंदुकता का नाम ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी अड़सठ नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। उनहत्तर नंबर प्रश्न है, अवतल लेंस हमेशा किस प्रकार का, किस प्रकार का प्रतिबिंब बनाते हैं? अवतल लेंस पूछा गया है, ध्यान रखिएगा अवतल लेंस हमेशा यानी कि आभासी प्रतिबिंब बनाते हैं, यानी कि काल्पनिक प्रतिबिंब, ठीक है। सत्तर नंबर प्रश्न है, दृष्टि पटल पर बना प्रतिबिंब होता है, तो देखिए दृष्टि पटल पर जो प्रतिबिंब बनता है वास्तविक और वस्तु से क्या बनता है, छोटा बनता है, ठीक है, वस्तु से छोटा और वास्तविक, वस्तु से छोटा लेकिन वास्तविक आप लोग ध्यान रखिएगा उल्टा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा।
अगला प्रश्न आपका इकहत्तर नंबर, आंख के किस भाग के द्वारा आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा नियंत्रित होती है? देखिए नियंत्रित पूछा गया है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी को आयरिस आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है बहत्तर नंबर, नेत्रदान में दाता की आंख के किस हिस्से को प्रतिरोपित किया जाता है, यानी कि दान दिया जाता है? कर्निया आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, बहत्तर के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, ठीक है। तिहत्तर नंबर प्रश्न है, मनुष्य की आंख में प्रकाश तरंगे किस स्थान पर स्नायु उद्वेगों में परिवर्तित होती है? चलिए तिहत्तर नंबर प्रश्न आपके सामने है, सही जवाब क्या होगा? ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी अगर आप बता रहे हैं रेटिना, बिल्कुल आपका सही जवाब है, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका चौहत्तर नंबर, मानव की सामान्य स्वास्थ्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी मापी जाती है, तो 25 सेंटीमीटर होता है न्यूनतम दूरी, जबकि अधिकतम दूरी अनंत होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। न्यूनतम पूछा गया है 25 सेंटीमीटर। पचहत्तर नंबर प्रश्न और इस सेशन का लास्ट प्रश्न है, यदि कोई व्यक्ति दूर की वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकता है तो उसकी दृष्टि में कौन सा दोष है? तो देखिए दूर का वस्तु स्पष्ट नहीं देखता है तो निकट दृष्टि दोष हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आप लोग ध्यान रखिएगा, पचहत्तर के लिए सही जवाब होगा। जबकि नजदीक को नहीं देखता है, दूर को देख लेता है तो दूर दृष्टि दोष हो जाएगा, ठीक है। देखिएगा निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति को अवतल लेंस का चश्मा दिया जाता है, ठीक है, और दूर दृष्टि से पीड़ित व्यक्ति को उत्तल लेंस से बने चश्मे का प्रयोग करने के लिए बोला जाता है, ठीक है। तो हम लोगों का जो सेशन का पचहत्तर सेलेक्टेड प्रश्न था प्रकाश से कंप्लीट हुआ। आप सभी लोग ईमानदारी पूर्वक कमेंट करके बताइए कि आपका स्कोर कितना हो पाया इस सेशन में। सेशन अच्छा लगा हो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं प्रैक्टिस सेट सॉल्व करना चाहते हैं जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस सेशन को शेयर कीजिए किसी स्टडी ग्रुप में, जिससे आपके साथ-साथ आपसे जुड़े जो भी आपके साथी भाई बहन हैं इस सेशन से लाभ उठा सके, ठीक है। इस सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं अगले सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।